नमस्कार, live 24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ नंदनी गुरु। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आगरा और मथुरा के दौरे पर हैं। दौरे के दौरान CM योगी ने आगरा में फतेहाबाद स्थित ताज ईस्ट गेट के मेट्रो स्टेशन पर मेट्रो के हाई स्पीड ट्रायल रन का शुभारंभ किया। इस दौरान CM योगी ने जामा मस्जिद मेट्रो स्टेशन को लेकर एक बड़ा ऐलान किया है। CM योगी ने ऐलान कर साफ कर दिया कि जामा मस्जिद मेट्रो स्टेशन का नाम मनकामेश्वर मंदिर स्टेशन रखा जाएगा। पिछले काफी समय से इस बात को लेकर काफी चर्चा भी की जा रही थी कि आगरा में जामा मस्जिद मेट्रो स्टेशन का नाम क्या रखा जाएगा। अब योगी आदित्यनाथ ने साफ कह दिया है कि मेट्रो स्टेशन का नाम बदलकर मनकामेश्वर मंदिर स्टेशन होगा। CM योगी ने आगरा में ताज ईस्ट गेट के मेट्रो स्टेशन का शुभारंभ किया और इस दौरान उन्होंने आगरा मेट्रो रेल और मेट्रो स्टेशन का भी निरीक्षण कर मेट्रो के काम को देखते हुए तारीफ भी की। उन्होंने कहा कि आगरा में मेट्रो रेल परियोजना का काम तेजी से चल रहा है, जिसे देखने के बाद ऐसा लग रहा है कि ये तय सीमा से पहले ही काम खत्म हो जाएगा। CM योगी ने कहा कि पहले आगरा में मेट्रो स्टेशन परियोजना के काम की समय सीमा अगस्त दो हज़ार चौबीस की, लेकिन जितनी तेजी से ये काम चल रहा है उससे लगता है कि ये फरवरी दो हज़ार चौबीस तक बनकर तैयार हो जाएगी। आगरा में मेट्रो स्टेशन का ट्रायल पहले भी हो चुका है, लेकिन तब उसकी रफ्तार चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से थी, लेकिन अब हाई स्पीड ट्रायल से हो रहा है और इसकी स्पीड साठ से अस्सी किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से करने की तैयारी की जा रही है। तो वहीं CM योगी ने कहा कि मेट्रो स्टेशन प्रायोरिटी सेक्टर के तीन एलिवेटेड स्टेशन बनकर तैयार हो गए हैं। ताज ईस्ट गेट से मनकामेश्वर मंदिर स्टेशन तक छह किलोमीटर में तीन एलिवेटेड स्टेशन बन गए हैं। अपने भाषण के दौरान CM योगी ने जामा मस्जिद मेट्रो स्टेशन को मनकामेश्वर कहा, जिसके बाद नाम बदलने की चर्चाओं पर मुहर लग गई है। CM योगी ने कहा कि तीन एलिवेटेड स्टेशन बनकर तैयार है। मेट्रो की ट्रेन भी अब लोगों के लिए चलने लगी है। ट्रायल रनवे पर मेट्रो दौड़ चुकी है, जिसके बाद उम्मीद है कि आगरा में मेट्रो समय से पहले ही लोगों को मिल जाएगी। आगे CM योगी ने कहा कि आज से आगरा मेट्रो के हाई स्पीड ट्रायल की शुरुआत की जा रही है। आगरा वासियों को फरवरी दो हज़ार चौबीस तक मेट्रो की सुविधा दे दी जाएगी। CM ने कहा कि दिल्ली मेरठ के बीच रैपिड रेल की सुविधा भी विकसित की जा रही है। ये कार्य पूरा होने पर दिल्ली मेरठ की दूरी मात्र चालीस मिनट में सफल हो जाएगी। तो आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर जरूर बताएं और साथ ही live 24 को शेयर, सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।